हेलो एवरिवन तो यह जितने भी स्टुडेंट्स हैं उन सभी के दिमाग में अभी सबसे बड़े दो ही डाउट चल रहे हैं सबसे पहला डाउट चलता है हमारा रिजल्ट टर्म वन को ले करके या टर्म वन रिजल्ट मैं कहूं इसको ले करके चल रहा है क्योंकि इसके सबसे बड़ी अपडेट तो आपको बता देता हूं दूसरी भी हम डिसकस करेंगे जब रिजल्ट कन आरहा है तो जब cv see board भी उसी तरीके से करता है तो बही तो cv see baik्या अपना कुछ निकाला नहीं तो cv see यहां पे जाकर कि आपके same to same pattern जो है हमारा Tom 2 का वो बिल्कुल same रखा गया है Class 10 वाले बच्चों के लिए बिल्कुल same to same चीज रखी गई है साथ ही जाकर कि इसमें top quality questions मिलते हैं आपको पता है कि जो यह sample paper बनाते हैं वहीं से direct questions हमारे एक बार को निकल करके आ जाते हैं CBSE के paper में भी इस तरीके की चीजें भी होती है साथ ही में इसके total आपके 10 sample paper जिसमें मिल जाने वाला है ठीके 10 sample paper के बाद उसमें 5 sample paper आपके solved होंगे और 5 आपके self assessment के लिए होंगे साथ ही में इसमें बहुती बड़ी अच्छी चीज मुझे जो लगती है इस book की कि यहाँ पे आप पहला page open करोगे तो यहाँ पे आपको QR code दिखेगा ठीके आप यह QR code किसलिए है यह QR code से आपको free of cost self assessments मिल जाएंगे जैसी आप scan करोगे और इसमें code डालोगे secret 100 तो आपको free of cost में self assessments मिल जाएंगे जो कि आपके tom 2 में बहुत ज्यादा फाइदा देने वाला है यह चीज किसी भी books में नहीं मिलती है जो कि इस book में मिल रही है same to same paper आता है तो यह book आप सभी के लिए जितने ही बच्चे board का paper देने वाले हो सभी के लिए recommended है जाकर के लिंक्स मेरी सारी description में है जाकर के अभी इसे purchase कर लो कि paper का एक से दो महीं नहीं बाकी रह गया है purchase कर ले ना वरना बाद में पच्चता हो गया मैं दूसरी सबसे पड़ी update की बात कर रहा था वो दूसरा सबसे बड़ा update हमारा था कि अब उमंग एप में भी सबसे उपर दिखने लग गया है डिजी लॉकर का ठीक है उमंग एप में अभी तक नहीं दिखना शो हुआ था लेकिन अब उमंग एप में भी शो हो गया है कि आप सभी के results out होने वाले हैं डिजी लॉकर का बिल्कुल उपर बैनर्स हो गया है और कल ICSE का आ रहा है अब जब ICSE का आ गया तो CBSC भी उसके एक दो दिन बाद के बाद result निकाल देगा ठीक है तो यह confirm हो चुकिए कि आप लोग का result आ रहा है जो लोग सोच रहे था कि result नहीं आ रहा नहीं आ रहा अब अपने दिमाग से यह चीज़ निकाल दो कि result नहीं आएगा result आप सभी का पक्का आने वाला है जैसी हमारा result आएगा ठीक है जैसी result आएगा उसके बाद ही डेट शीट आएगी और मैं आप सभी को एक्सपेक्टेड डेट बता दो एक्जाम होने को ले करके तो वह कब होने वाला देखो मार्च 10 तक तो हमारा एक तरीके से पक्का नहीं होगा ठीक है क्योंकि इलेक्शन से यह सब चीज़े तो तब नहीं लेगा आपका सभी के पास हैं अपनी प्रिप्रेशन को ले करके तो अच्छे से आप सभी प्रिप्रेशन करो सैंपल पेपर की जरूत है डिस्क्रिप्रिप्शन में लिंक दे रखिए जा करके पर्चेस करो तो बस या थैंक यू फोर वाचिंग दे वीडियो जय हिंद जय भारत